दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस वीडियो में। दोस्तों स्वस्थ शरीर पाने के लिए पाचन ठीक होना आवश्यक होता है। हम जो कुछ भी खाते हैं उसे हमारे शरीर में जो पाचन तंत्र होता है वो शरीर में पहुंचाता है। पाचन तंत्र भोजन को ऊर्जा में बदलकर शरीर को पोषण और शक्ति देता है और हमारे शरीर में रोगों से लड़ने की जो क्षमता होती है, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। अगर हमारी पाचन क्रिया कमजोर हो जाए तो हमने जो कुछ भी खाया पिया होता है वो अच्छे से पचता नहीं है और शरीर को आवश्यक पोषक तत्व नहीं मिलते हैं, जिसके कारण शरीर की इम्यूनिटी यानी कि रोग प्रतिरोधक क्षमता कमजोर हो जाती है और उसके कारण कई बीमारियां होने की संभावना बढ़ जाती है। अगर आप अनहेल्दी लाइफस्टाइल का इस्तेमाल करते हैं, खाने पीने की आपकी बुरी आदतें हैं यानी कि तले भुने पदार्थों का आप सेवन करते हैं, तो इससे आपका पाचन तंत्र खराब हो सकता है। इसका असर हमारे डाइजेशन पर पड़ता है। अगर हमारी दोस्तों पाचन शक्ति मजबूत ना हो तो पेट में गैस, कब्ज, अल्सर, मोटापा, दुबलापन और बदहजमी जैसी बीमारियां होने का खतरा रहता है। तो चलिए इस वीडियो में हम जान लेते हैं कि अगर आपकी पाचन शक्ति कमजोर है तो आप घर पर क्या उपाय कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले जान लेते हैं कि पाचन क्रिया कमजोर होने के कारण क्या होते हैं। अगर आप बेवक्त खाते हैं यानी कि आपके खाने का जो समय है उसको टालकर अगर आप भोजन करते हैं तो पाचन शक्ति कमजोर होती है। अगर आप पूरी नींद नहीं लेते हैं तो भी ये पाचन की समस्या पैदा करता है। अधिक तनाव लेते हैं या फिर फास्ट फूड का ज़्यादा सेवन करते हैं तो भी ये पाचन पर असर डालता है। आप भोजन को अगर चबा चबा कर नहीं खाते हैं तो वो भोजन आपके शरीर में पचता नहीं है, जिससे आपका पाचन कमज़ोर होता है। या फिर आप शारीरिक क्रिया कोई नहीं करते हैं, सारे दिन बैठे या सोए रहते हैं तो भी आपकी पाचन क्रिया कमज़ोर होती है। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं कि आप घर पर क्या देसी nuskhe आजमा सकते हैं। आप क्या करें दोस्तों, एक छोटा टुकड़ा अदरक का लें, इस पर नींबू का रस डालकर अगर आप इसे चूसते हैं तो इस घरेलू nuskhe को करने से आपकी पाचन क्रिया जो है वो मजबूत होती है, बढ़ती है, आपको भूख लगना शुरू हो जाती है। या फिर आप क्या करें, काला नमक, जीरा और अजवाइन, इन तीनों चीज़ों को बराबर मात्रा में लें और मिक्स करके इस मिश्रण का एक चम्मच पानी के साथ अगर आप कुछ दिनों तक लेते हैं तो इससे भी पाचन शक्ति मजबूत होती है। या फिर आप दोस्तों क्या करें, इलायची के बीजों को पीसकर आप चूर्ण बना लें और बराबर मात्रा में इसमें आप मिश्री मिला दें। 3 ग्राम की मात्रा में ये दवा आप दिन में 1-2 बार लेते हैं तो इससे पाचन क्रिया मजबूत होती है। साथ ही अगर आप आंवले के रस का सेवन करते हैं तो भी आपकी पाचन क्रिया काफी अच्छी तरीके से मजबूत होती है। आंवला पाचन क्रिया को बढ़ाने में बहुत लाभकारी होता है।
इसी के साथ आप खाने के बाद मट्ठा यानी कि छाछ का सेवन कर सकते हैं, दही का सेवन कर सकते हैं। ये आपकी पाचन क्रिया को मजबूत करते हैं। अगर आपकी पाचन क्रिया दोस्तों कमज़ोर है तो आप ध्यान दें कि खाने से पहले और बाद में लगभग 1 घंटे पहले और बाद तक आपको पानी नहीं पीना है। इससे आपकी पाचन क्रिया जो है और भी कमज़ोर हो जाएगी अगर आप ऐसा करेंगे तो। इसी के साथ दोस्तों आप अगर पाचन क्रिया को बढ़ाना चाहते हैं तो आप नियमित रूप से एक्सरसाइज करना शुरू कर दें। नियमित रूप से एक्सरसाइज और योगा करके भी आप अपनी खराब पाचन की समस्याओं को ठीक कर सकते हैं। अगर आप योगा नहीं कर सकते हैं तो सुबह शाम आप सैर पर जा सकते हैं। इसके अलावा आप साइकिल चला सकते हैं, तैराकी कर सकते हैं या फिर दौड़ लगा सकते हैं। आपको लगभग दिन में 10 से 15 हज़ार कदम चलना ज़रूरी होता है। तो दोस्तों ये था कि अगर आपकी पाचन क्रिया कमज़ोर है तो आप उसको ठीक करने के लिए क्या उपाय कर सकते हैं, साथ ही इससे आपको क्या नुकसान होते हैं। अगर आपको जानकारी पसंद आई हो तो हमारा चैनल आप ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।